जाज़त सुप्रीमर लालू पुरसाद यादव के बड़े बेटे तेज परताप यादव अपने लुक को लेकर हमेशा ही चर्चाव में रहते हैं कभी वो भगवान शिव का रूप धर लेते हैं तो कभी के नहीं आवन बंसी बजाने लगते हैं इस बार फिर तेज परताप अपने नए लुक को लेकर चर्चा में है इस नए लुक और नए अंदाज के साथ तेज परताप सुर्ख्यों में चागए हैं तेज परताप ने अब की बार गवाले का भेश धरा है और गाएं का दूते नजर आ रहे हैं इतना ही नहीं तेज परताप ने कहा है कि उन्होंने ये विधा पिता लालू यादों से सीखी हैं इसके साथ ही तेज परताप ने ट्वीट कर विरौध्यों पर तंज कसा और वीडियो प्लोड करते वे लिखा कि हम कृष्ण के वंशज हैं और पाप्यों के विनाश के लिए हमारा जन्म होता है किसी को संदे हो तो कंस और कोर्वों का इतिहास पर ले तेज परताप ने बताया कि उन्होंने अपनी गाएं का नाम सुर्भी रखा है और खुद उसकी पूरी देखभाल किया करते हैं तेज परताप ने कहा कि आप सब को मालूम होगा कि हम तो गवाले हैं भगवान कृष्ण के वंशज हैं तो फिर इस काम में शरम क्यों और कैसी भगवान कृष्ण भी खुद गाएं का दूद निकालते थे तेज परताप ने बताया कि मेरे पिता लालू यादो भी गाएं की इसी तरहां से सेवा करते थी यह सब हमने उनसे ही सीखा है उन्होंने बताया कि हम हर दिन गाएं माता सुर्भी का दूद निकालते हैं और फिर इसे पी कर तंदूस्त रहते हैं साथी उन्होंने चुनाव की बात पर चुटकी लेते हुए कहा कि आखिर 2020 की लडाई में भी तो जाना है तो तंदूस्त रहना भी तो जरूरी है बतादे की तेज परताप को गाएं पालने के साथ ही गुड़ सवारी और घोड़ा पालने का भी शोक है उन्होंने अपने घोड़े का नाम भी महराना परताप की घोड़े के नाम पर चेतक ही रखा है और वे अपनी गाएं सुर्भी की तरह उसकी भी पूरी देखवाल खुद किया खरते हैं इसके लिए भी कहते रहते हैं कि इसी चेतक की सवारी कर्व वो अपने अर्जुन यानि अपने छोटे भाई तिर जस्वी को 2020 के रण में जीत दिलाएंगे और इसके सार्थी बनेंगे